आप सभी का स्वागत है वक्त हो चुका है आपके अपने खास प्रोग्राम आज के राशी फल का आज के राशी फल में हम जानेंगे कि आज के दिन किन राशी के ग्रहों की चाल को देखते हुए किन राशीों के जीवन में खुशियों का आगवन होगा आज ये भी जानेंगे क्या खहती है आपके राशी किन उपायों को करके कर सकते हैं आप जीवन में बड़े बदलाओ किन बातों का रखे खास ध्यान तो चलिए जानते हैं क्या है आज का आज का आपका राशी फल मेश आज आपका दिन सकारात्मक परिडाम ले कराएगा। आप अपने मनमोजी सुभाओं के कारण परिशान रह सकते हैं। आपको अपनी पारिवारिक समस्याओं पर पूरा ध्यान देना होगा। उपाये गाये को हरी घास खिलाएं। व्रिशब राशी आज आपका दिन खुशनुमा रहने वाला है आपको एक के बाद एक खुश कबरी सुननी को मिलेगी। आपको अपनी किसी पुरानी गलती से सबक मिल सकता है। उपाये बुद्ध मंत्रों का जब करें। मिथुन राशी जो जातक सामाजिक शेत्रों में कारिरत हैं उनके लिए आज का दिन अच्छा रहीगा आपका मन इधर उधर के कामों में लगेगा। किसी यात्रा पर जाते समय आपको वाहनुका प्रयोग साभधानी पूर्वक रहकर करना होगा। उपाये हरी मुम की डाल का दान करें। कर्क राशी आपको कोई पुराना मित्र आपके लिए कोई निवेश संबंधी योजना लेकर आ सकता है। आपको किसी के कहने में आकर कोई इन्वेस्टमेंट करने से बचना होगा। उपाये रेण हर्ता गड़ी श्रोत का पाट करें। सिंग राशी आप अपनी सोच पर समझ से कामू को आसानी से पूरा करेंगे। आपकी तरक्की के नए नए मार्ग खुलेंगे। उपाये मादुर्गा को सोलर शिंगार की वस्तुवें अर्पित करें। कन्या राशी विद्यारती किसी स्कॉलर्शिप से संबंधित परक्षा को दे सकते हैं। आप अपनी संतान की फर्माईश पर किसी नए वाहन को घर ले कर आ सकते हैं। उपाये गड़ीश जी को दुरवा अर्पित करें। तुल्या राशी आपके कुछ नए विरोधी उत्पन हो सकते हैं। आपको अपनी पारिवारिक समस्याओं पर ध्यान देने की आवश्यक्ता है। सरकारी नौकरी की तैयारी में लगी लोगों की महनत रंग लाएगी। उपाये भगबान गड़ेश को पीले चंदन से तिलक लगाएं। व्रिशिक राशी आपको अपनी विरोधियों से सतर्क रहने की आवश्यक्ता है। प्रॉपर्टी में इन्वेस्टमेंट करने के लिए आज के दिन अच्छा रहेगा। उपाये ओम नमः शिवाय मंत्र का 108 बार जाब करें। धनु राशी आज आपका दिन पाचीत कर सकते हैं। उपाये विधी विधान से गडपती जी की पूजा करें। मकर राशी आज आपका दिन आए और व्याय में संतुलन बना कर चलने के लिए रहेगा। आपकी किसी बात को लेकर जीवन साथी से खटपट होने की संभावना है। उपाये सूर देव को हल् और चना मिलाकर जल और पित करें। कुम्भ राशी आपके परिवार में किसी मांगलिक कारिक्रम का आयोजन होने से माहौल खुश्नुबा रहेगा। आप अपनी घर की सुख सुविधाओं के चीजों पर अच्छा खासा धन व्याय करें। उपाये हनुमान 40 का पाट आपको उपनी संतान की संगती पर विशीश ध्यान देना होगा। उपाये तुल्सी के पेर पर जल और पित करें। फिला राच की राशी फल में बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों को जानने के लिए जुड़े रहें सीनी उस भारत के साथ। हर खबर आपके साथ, आपके हाथ।